नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel diversify India पर आप सभी का स्वागत है। इस ट्यूटोरियल से हम wordpress के जो थीम से रिलेटेड ब्लॉक्स है उनको सीखना स्टार्ट करेंगे। तो इनको यूज करने के लिए मैं अपीयरेंस में जो थीम्स का ऑप्शन है उसमें जाऊंगा और यहाँ पर जो wordpress की स्टॉक थीम है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री उसका कस्टमाइजर मैं ओपन करूंगा। सबसे पहले तो हम एक पैटर्न क्रिएट करेंगे। तो इसके लिए मैं ये लास्ट ऑप्शन है पैटर्न्स का, उसके अंदर जाकर ऐड न्यू पैटर्न बटन पर क्लिक करूंगा। यहाँ पर हम तीन टाइप से पैटर्न्स को ऐड कर सकते हैं, add new pattern, add new template part और इंपोर्ट पैटर्न फ्रॉम जेसन। सबसे पहले मैं आपको ये जो पहले दो ऑप्शन है उनके अंदर क्या डिफरेंस होता है वो बताऊंगा। सबसे पहला जो ऑप्शन है उसको अगर यूज करके आपने पैटर्न्स को क्रिएट किया है तो उन पैटर्न्स को आप कहीं पे भी यूज कर सकते हैं। जैसे कि आप उन पैटर्न्स को पेजेस में यूज कर सकते हैं, पोस्ट में यूज कर सकते हैं या फिर टेम्पलेट्स में भी यूज कर सकते हैं। लेकिन ये जो दूसरा ऑप्शन है उसको अगर आपने यूज करके पैटर्न को क्रिएट किया है तो उस पैटर्न को आप सिर्फ टेम्पलेट्स में ही यूज कर सकते हैं। टेम्पलेट के अलावा आप कहीं पे भी उसको यूज नहीं कर सकते। जैसे कि पेजेस में या फिर पोस्ट में आप इन template parts को यूज नहीं कर सकते। इस ट्यूटोरियल में हम template parts को क्रिएट करना सीखेंगे। इसके लिए मैं इस ऐड न्यू template part के बटन पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर हमें टेम्पलेट को कोई भी एक नेम देना होगा। तो मैं इस टेम्पलेट को डेमो नाम दूंगा और एरिया कौन सा होना चाहिए वो हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। हेडर होना चाहिए कि फुटर होना चाहिए कि जनरल। ज़्यादातर केस में हम जनरल को ही सिलेक्ट करेंगे और ऐड बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर मैं एक सिंपल मैसेज लिखता हूँ और इस टेम्पलेट को सेव कर लेता हूँ। This is demo template template और इस टेम्पलेट को सेव करेंगे। अब मैं आपको इस डेमो टेम्पलेट को कैसे यूज करते हैं वो दिखाता हूँ। तो इसके लिए मुझे बैक करना होगा, फिर से बैक करना होगा और यहाँ पे ये जो टेम्पलेट्स का ऑप्शन है इनमें से किसी भी एक टेम्पलेट में मुझे इस टेम्पलेट को इंसर्ट करना होगा। इसके लिए मैं यहाँ पर ये जो पेजेस की टेम्पलेट है इसको सिलेक्ट करूँगा। सबसे पहले तो मैं इस पूरे टेम्पलेट को क्लियर कर लूँगा। इसके लिए मैं इस डॉक्यूमेंट ओवरव्यू के बटन पर क्लिक करूँगा और यहाँ से एक एक करके इन ब्लॉक्स को डिलीट कर दूंगा। तो यहाँ पर डिलीट करते समय आपको ऐसा एक मैसेज भी दे दिखाई दे सकता है, आपको सिंपली डिलीट पर क्लिक करना है। उसके बाद ये आखिरी है फुटर का टेम्पलेट, उसको भी मैं डिलीट कर दूंगा।
तो हमारे डेमो नाम के टेम्पलेट को इंसर्ट करने के लिए हमें इस प्लस आइकॉन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद हमें नीचे जाना होगा। यहाँ पर नीचे हमें थीम नाम की एक कैटेगरी मिलेगी, उसके अंदर हमें template part का यह ब्लॉक मिलेगा, उसे हमें सिलेक्ट करना है। इसको सिलेक्ट करने के बाद हम चूज बटन पर क्लिक करके हमारे टेम्पलेट को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें ये देखें this is demo template नाम से हमारा टेम्पलेट मिल जाएगा। तो इसको मैं सिलेक्ट करूँगा इस तरीके से। इसके बाद मैं इस सेव बटन पर क्लिक करके इस टेम्पलेट को सेव कर लूँगा। तो मैं अभी आपको मेरा पेज ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखिए, कोई भी मैं पेज ओपन करूँगा तो मुझे ये this is demo template नाम का मैसेज दिखाई देगा, क्योंकि हमने पेज नाम का जो टेम्पलेट था हमारा उसको पूरी तरीके से क्लियर करके सिर्फ यही मैसेज डिस्प्ले किया था, इसलिए हमें ये मैसेज दिखाई दे रहा है। तो इस ट्यूटोरियल में हमने सीखा कि कैसे wordpress में template parts को क्रिएट करना है और यूज करना है। अगर आपको हमारा ये wordpress का ट्यूटोरियल अच्छा लगा है तो हमारे इन वीडियोस को आपके फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।